हेलो स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे आपके चौदहवां अध्याय जिसका नाम है नेताजी सुभाष चंद्र बोस। नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो हैं ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे। इनके बारे में तो आप लोगों ने सबने सुन रखा होगा। और जो हमारे देश की आज़ादी हुई थी उसके अंदर इनका विलक्षण योगदान है। जय हिंद और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये इनके प्रसिद्ध नारे थे। ये नारे उन्होंने बचपन से ही बोले थे। वे बचपन से ही दयालु और दूसरों की सेवा करने के स्वभाव वाले थे। बूढ़ी भिखारिन की सहायता और महामारी से पीड़ित गांव में दिन रात सेवा कार्य में लगे रहना, उनके जीवन की इन दो घटनाओं से इसे समझा जा सकता है। उन्होंने आईएएस की परीक्षा में बहुत अच्छे अंकों से उत्तीर्ण किया, पर उन्होंने आज़ादी की लड़ाई में कूदने का निर्णय कर लिया। उनके द्वारा बनाई गई आज़ाद हिंद फौज के भय से ही अंग्रेज भारत छोड़कर जाने को मजबूर हुए, ऐसा माना जाता है। तो ऐसे थे हमारे सुभाष चंद्र बोस। अब हम हमारे अध्याय पे आते हैं। जय हिंद, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये प्रसिद्ध नारे नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने ही दिए थे। तो उन्होंने कहा था कि तुम मुझे खून दे दो और मैं क्या दूंगा, तुम्हें आज़ादी दूंगा। उनके इन वाक्यों को सुनकर हजारों नवयुवकों और युवतियों के मन में देशभक्ति की ज्योत जग उठी थी और देशभक्ति का जोश उन लोगों में जाग उठा था। तो कई युवक और युवतियाँ उनके इन नारों से बहुत प्रभावित हुई और उनके अंदर भी देश के लिए क्रांति का जोश उनके मन में आ चुका था। सुभाष चंद्र बोस उड़ीसा के लाडले सपूत थे। उनका जन्म 23 जनवरी अट्ठारह सौ सत्तानवे को कटक में हुआ था। तो सुभाष चंद्र बोस जो थे वो उड़ीसा के थे और उनका जन्म 23 जनवरी अट्ठारह सौ सत्तानवे को कटक में हुआ था। उनके पिता का नाम जानकीदास बोस था। वे चाहते थे कि सुभाष आईसीएस की परीक्षा पास करें। तो सुभाष चंद्र के पिता का नाम जानकीदास बोस था और उनके पिता चाहते थे कि वो आईसीएस की परीक्षा पास करें और बड़ा सरकारी अफसर बने। तो उनके पिता ये चाहते थे कि उनका बेटा बड़ा सरकारी अफसर बने। सुभाष भी अपने जीवन में कोई महान काम करना चाहते थे। तो जो सुभाष चंद्र बोस थे, वो भी अपने जीवन में कोई महान कार्य ही करना चाहते थे। संपन्न परिवार से होने पर भी सुभाष के मन में गरीबों के लिए गहरी सहानुभूति थी। तो सुभाष चंद्र बोस के मन में गरीबों के लिए सहानुभूति थी। इस सहानुभूति की गहराई को उनके कॉलेज जीवन की एक घटना से समझा जा सकता है। तो उनके कॉलेज के टाइम की एक घटना है, उससे हम उनके सहानुभूति की जो गहराई है उसको आसानी से समझ सकते हैं। सुभाष के घर के सामने एक बूढ़ी भिखारन रहती थी। भीख मांगकर वह बड़ी कठिनाई से अपना जीवन यापन कर रही थी। तो वो जो बूढ़ी भिखारन थी वह बड़ी ही कठिनाई से भीख मांगकर अपना जीवन यापन कर रही थी, मतलब अपना जीवन जी रही थी। सर्दी, गर्मी, बरसात में जिन कष्टों को वह झेलती थी उन्हें देखकर सुभाष का दिल रो उठता था। तो जब वो महिला थी, बूढ़ी महिला, वो सर्दी, गर्मी, बरसात इनमें जो कष्ट झेलती थी, सर्दी में उसे सर्दी लगती थी, गर्मी में गर्मी और बरसात में बारिश में वो जब कष्ट झेलती थी तो सुभाष का दिल रो उठता था। वह इतने कष्ट सहन करती है और मैं कितना सुविधा संपन्न हूँ। तो वो मनी मन ये सोचते थे कि वो बूढ़ी औरत है, वो इतना कष्ट सहन करती है और मैं अपना जीवन जो है वो कितना सुविधा से जी रहा हूँ। यह सोचकर उन्हें अपने पर ग्लानि होती थी।
तो ऐसा सोचकर उन्हें क्या होता था, अपने आप पर ही ग्लानि होती थी या अपने आप से क्या होती थी, घृणा होती थी। फिर उन्होंने सोचा कि कोरी सहानुभूति से क्या लाभ। तो सुभाष चंद्र बोस ने फिर सोचा कि जो कोरी सहानुभूति है उससे क्या लाभ, मुझे इस भिखारिन की सहायता करनी चाहिए। तो वो दृढ़ निश्चय कर लेते हैं कि मुझे इस भिखारिन की सहायता करनी ही चाहिए। यह सोचकर जेब खर्च में से कॉलेज जाने का बस का किराया उन्होंने उस भिखारिन को देना शुरू कर दिया। तो भाई उसकी सहायता करनी चाहिए, सहानुभूति दिखाने से कुछ भी नहीं होता। ऐसा सोचकर सुभाष चंद्र बोस ने उस भिखारिन की सहायता करने के लिए जो उन्हें जेब खर्च मिलते थे और कॉलेज जाने का जो किराया मिलता था, उस किराए में से उन्होंने कुछ पैसे उस भिखारिन को देना शुरू कर दिया। उनका कॉलेज घर से तीन किलोमीटर की दूरी पर था। वे अब पैदल ही जाते थे। तो उन्होंने अपना किराया भिखारिन को दे दिया, अब वे पैदल ही जाने लगे थे। उन्हें हर भारतवासी का दर्द अपना ही दर्द लगता था। तो सुभाष चंद्र बोस को जो सारे भारतवासी हैं उनका दर्द अपना ही दर्द लगता था। उनके कॉलेज जीवन में ही एक बार पास पास के गांव में महामारी फैल गई, मतलब एक बीमारी फैल गई। जिस तरह की बीमारी आजकल फैल रही है ना, उसी तरीके की उस टाइम पर भी फैली थी। गांव के लोगों की सेवा करने वाले दल में सुभाष भी सम्मिलित हो गए। तो गांव वालों की सेवा करने वाले दल में सुभाष चंद्र बोस भी सम्मिलित हो गए। उन्हें रात दिन गांव वासियों की सेवा करते हुए कई कई रातें जागना भी पड़ा। तो सुभाष चंद्र बोस को गांव वालों की सेवा करते करते कई बार रात भर जागना पड़ता था और कई कई रातें जागना पड़ता था। पुत्र को दिन रात सेवा कार्य में लगे देखकर उनके पिता ने घर पर दुर्गा पूजा रखवाई। तो उनके पिता ने जब देखा कि उनका पुत्र रात रात भर गाँववासियों की सेवा में लगा रहता है, तो उन्होंने ऐसा देखकर घर पर ही दुर्गा पूजा रखवाई और दुर्गा पूजा में शामिल होने के लिए वे उन्हें बुलाने गए। सुभाष ने पिता से कहा, पिताजी माँ दुर्गा की पूजा और हवन आप कीजिए। तो सुभाष चंद्र बोस कहते हैं उनके पिता से कि पिताजी माँ दुर्गा की पूजा और हवन आप कीजिए, मुझे तो क्या करना है, मुझे माँ दुर्गा की संतानों की सेवा करने दीजिए। तो मुझे तो माँ दुर्गा की संतान जो है, मतलब गांव वाले जो है, उनकी सेवा करने दीजिए। मेरे लिए इस समय मानव सेवा ही सबसे बड़ा धर्म है। तो वो कहते हैं उनके पिता से कि मेरे लिए इस समय मानव सेवा ही सबसे बड़ा धर्म है। यह उत्तर सुनकर पिता ने सुभाष को गले लगा लिया और उन्होंने कहा, बेटा तुम्हारे कर्म में सच्चाई है, इसी से तुम्हें पुण्य मिलेगा। तो ऐसा उत्तर सुनकर पिता ने सुभाष को गले लगा लिया और उन्होंने कहा उनके बेटे से कि बेटा तुम्हारे कर्म में सच्चाई मतलब तुम्हारे कार्य में सच्चाई है, इसी से तुम्हें पुण्य मिलेगा। एक दिन एक पुलिस अधिकारी रिश्तेदार उनके घर आए। उनके हाथ में सुभाष की ऐसी अभ्यास पुस्तिका पुस्तिका आ गई जिसमें शिवाजी, प्रताप, लक्ष्मीबाई आदि क्रांतिकारियों के चित्र चिपके हुए थे। तो एक बार उनके घर पे कोई रिश्तेदार आए उनके, वो क्या थे, पुलिस अधिकारी थे। और उन्होंने उनके हाथ में सुभाष की ऐसी पुस्तिका लग गई जिसमें कि क्रांतिकारियों के चित्र है, शिवाजी, प्रताप और लक्ष्मीबाई के चित्र थे। उन चित्रों के नीचे लिखा था, मैं भी ऐसा ही बनूँगा। तो सुभाष चंद्र बोस ने उस पुस्तिका में क्या लिख रखा था नीचे कि मैं भी ऐसा ही बनूँगा। पुलिस अधिकारी रिश्तेदार यह पढ़कर घबरा गए। उन्होंने सुभाष की वह अभ्यास पुस्तिका तुरंत जला डाली। तो जब उन्होंने ये चीज़ पढ़ी कि मैं भी ऐसा ही बनूँगा, तो उन्होंने सुभाष की वो जो अभ्यास पुस्तिका थी उसको भी जला दिया। बोले, यह लड़का तो विद्रोही बनेगा। और वो बोले पुलिस अधिकारी कि ये लड़का तो विद्रोही ही बनेगा। जैसे ही सुभाष को ये बात पता चली, उन्होंने उस रिश्तेदार को इतनी ज़ोर से धमकाया कि उसने घर से चले जाने में ही अपना भला समझा। तो सुभाष ने उस रिश्तेदार को इतनी ज़ोर से धमकाया कि उसने क्या सोचा कि अब तो यहाँ से चला जाने में ही भला है। सुभाष ने घर में कह दिया, मैं एक एक अंग्रेज को भारत से निकाल कर ही दम लूँगा। तो उस पुलिस अधिकारी जो रिश्तेदार था उससे सुभाष ने कहा कि मैं एक एक अंग्रेज अधिकारी को निकाल कर ही दम लूँगा। जानकी दास बोस भाप गए कि सुभाष क्रांति की राह पर चल पड़ा है। तो जो सुभाष के पिता थे वो इस चीज़ को समझ गए कि सुभाष क्रांति की राह पर चल पड़ा है। उन्हें लगा कि यह तो उनकी इच्छा के विपरीत काम हो रहा है। तो उनको ऐसे लगने लगा कि ये तो उल्टा हो रहा है।
उनकी प्रबल इच्छा थी कि Subhash ICS Indian civil services की परीक्षा पास करके अफसर बने। तो उनके पिता चाहते थे कि वो आईसीएस में अफसर बने, आईसीएस परीक्षा पास करके अफसर बने। इसलिए उन्होंने सुभाष को ताना मारा, तुम में इतनी योग्यता कहाँ है कि अंग्रेज बच्चों को आईसीएस में पछाड़ सको। तो उनके पिता ने सुभाष को ताना मारा कि तुम में तो इतनी योग्यता ही नहीं है कि तुम अंग्रेज बच्चों को पछाड़ कर आईसीएस की परीक्षा पास करके दिखाओगे। तो सुभाष ने फिर ठान लिया कि मैं आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण करके दिखाऊंगा। पिता जानकीदास खुश हो गए। तो जब सुभाष ने कहा कि मैं आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण करके दिखाऊंगा तो पिता खुश हो गए। जानकीदास बोस ने एक दिन सुना कि सुभाष ने आईसीएस में पूरे भारत में दूसरा स्थान प्राप्त किया है। तो उनके पिता ने ये बात जब सुनी कि जानकीदास ने, जानकीदास बोस जो थे उन्होंने जब ये सुना कि सुभाष ने आईसीएस की परीक्षा पूरे भारत में दूसरा स्थान प्राप्त किया है तो वे भी वे खुश भी न हो सके कि उन्होंने दूसरा समाचार सुना। सुभाष ने आईसीएस की डिग्री फाड़कर फेंक दी। तो उन्होंने ये भी सुन लिया कि उसने आईसीएस की परीक्षा पास कर ली, लेकिन तुरंत ही उन्होंने समाचार सुन भी लिया कि उस परीक्षा में जो डिग्री मिली थी उसको उन्होंने फाड़ भी दिया। इस तरह आज़ादी के मतवाले सुभाष को संसार की बेड़ियाँ नहीं बांध पाई, तो वो डिग्री भी उन्हें नहीं बांध पाई। सुभाष पूरे जोर शोर से देश की आज़ादी के लिए जूझने लगे। वे ताकत के बल पर अंग्रेज़ों को भारत से वापस भेजना चाहते थे, तो सुभाष पूरे जोर शोर से देश की आज़ादी के लिए जूझने लगे और वे ताकत के बल पर अंग्रेज़ों को भारत से वापस भेजना चाहते थे। इधर महात्मा गांधी शांति और अहिंसा से भारत की आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे। वे अंग्रेज़ों के प्रति हिंसा को बुरा मानते थे। तो वो जो अंग्रेज़ों के प्रति लोग बाग हिंसा करते थे ना, उसको गांधी जी बुरा मानते थे।
तो बच्चों, हिंसा होती है किसी को मारना या किसी को नुकसान पहुंचाना, यही हिंसा होती है। एक बार किसी मित्र ने पूछा, सुभाष तुम शादी क्यों नहीं कर लेते? तो बच्चों, एक बार सुभाष के किसी मित्र ने सुभाष से पूछा कि सुभाष तुम शादी क्यों नहीं कर लेते? तो सुभाष बोले, कोई मुँह मांगा दहेज दे तो मैं शादी करने को तैयार हूँ। तो मित्र ने पूछा, तुम्हें दहेज में क्या चाहिए? तो सुभाष बोले, देश की आज़ादी। तो कि कोई मुझसे ये कहे ना कि भाई तुम्हें देश की आज़ादी देंगे दहेज में, तभी मैं शादी करूँ, नहीं तो मैं शादी ही नहीं करूँ। आज़ादी के ऐसे दीवाने थे सुभाष। उन्होंने अंग्रेज़ सरकार की नाक में दम कर दिया। सरकार ने उन्हें जेल में डाल दिया। तो उन्होंने अंग्रेज़ों को बिल्कुल परेशान कर दिया। तो अंग्रेज़ों ने फिर उन्हें जेल में डाल दिया। सुभाष वेशभूषा बदलकर जेल से फरार हो गए। तो सुभाष वेशभूषा बदलकर जेल से भी फरार हो गए और विदेशों में जा पहुँचे। तो वो देश से, देश में उन्होंने अंग्रेज़ों को परेशान कर दिया। इसके बाद वो देश से बाहर विदेशों में चले गए। वे जर्मनी, जापान होते हुए इटली पहुँचे। जापान में जाकर उन्होंने आज़ाद हिंद फौज बनाई। हज़ारों भारतीय युवक युवतियों ने सुभाष के इशारे पर मर मिटने की कसम खाई। महिलाओं ने अपने कीमती गहने उन्हें भेंट कर दिए। तो जापान जापान में जाकर उन्होंने आज़ाद हिंद फौज बनाई और हज़ारों भारतीय युवक युवतियों ने सुभाष के इशारे पर मर मिटने की कसम खाई थी। महिलाओं ने अपने गहने उन्हें भेंट कर दिए ताकि उनकी जो आज़ाद हिंद फौज है उसके अंदर वो गहने काम आ सके। तो बच्चों, सन 1945 में सुभाष ने अंग्रेज़ सरकार पर धावा बोल दिया। तो 1945 में सुभाष ने अंग्रेज़ सरकार पर धावा बोल दिया और ऐसा कहा जाता है कि उनके विमान में आग लगने से उनकी मृत्यु हो गई। तो विमान में आग लगने से सुभाष चंद्र बोस की मृत्यु हो गई। हालाँकि बाद में पता चला कि वैसी कोई विमान दुर्घटना हुई ही नहीं थी, लेकिन बाद में पता चला कि ऐसी कोई भी दुर्घटना नहीं हुई थी।
तब से लोग उनके बारे में कोई सूचना नहीं पा सके और उस विमान दुर्घटना के बाद में ऐसा कहा जाता है कि उनकी कोई सूचना प्राप्त नहीं हो सकी। वे चाहे शरीर से जीवित ना हो, परंतु हर भारतीय के मन में जीवित है। तो सुभाष चंद्र बोस चाहे जीवित नहीं हो, लेकिन हर भारतीय के मन में वो जीवित हैं। प्रसिद्ध क्रांतिकारी मन्मथनाथ गुप्त ने अपनी पुस्तक अंडमान की गूंज में लिखा है। तो प्रसिद्ध जो क्रांतिकारी हैं मन्मथनाथ गुप्त, उनकी एक पुस्तक है अंडमान की गूंज। तो उसमें लिखा है कि सुभाष की आज़ाद हिंद फौज के डर से ही अंग्रेज भारत छोड़ने पर मजबूर हुए। तो उन्होंने लिखा है कि सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद फौज जो सेना थी, उसी के डर से ही अंग्रेज़ जो है भारत छोड़ने पर आज़ा, भारत छोड़ने पर राज़ी हुए थे या देश को आज़ाद करने के लिए तैयार हुए थे। भला कोई क्रांति आक्रमणकारी बातचीत से भी किसी देश को आज़ाद करता है या भारतीय उन्हें नमन करता है। तो ऐसा भी हो सकता है क्या कभी कि कोई भी आक्रमणकारी बातचीत से ही किसी देश को आज़ाद करते, तो ऐसा नहीं हो सकता। इसीलिए जो क्या है, भारतीय सुभाष चंद्र बोस को नमन करते हैं। तो बच्चों, इससे हमें सुभाष चंद्र बोस के जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त होती है कि किस प्रकार संघर्षरत होते हुए उन्होंने अपने लक्ष्य पर आगे बढ़ के दिखाया। तो सुभाष चंद्र बोस, उन्हें ये नाम, नेताजी नाम भी किसी ने दिया था, तो उनको नेताजी कहकर संबोधित करते थे। सुभाष चंद्र बोस के जो नारे थे, जय हिंद और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये नारे भी बहुत प्रसिद्ध थे। उन्हीं ने ही ये नारे दिए थे।
तो बच्चों, सुभाष चंद्र बोस के जीवन से हमें कई सारी शिक्षा प्राप्त होती है कि वो किस प्रकार से बुज़ुर्गों की सेवा करते थे या बड़े बुज़ुर्ग की सेवा करते थे और उनके मन में किस प्रकार से दयालुता कूट कूट कर भर, भरी हुई थी। वो अपने देश से बहुत प्यार करते थे और उनका परीक्षा में चुनाव होने के बाद भी उन्होंने उस डिग्री को फाड़ दिया। इससे हमें पता चलता है कि वो अपने देश से कितना प्यार करते थे। उनके बहुत अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होकर भी उन्होंने आज़ादी की लड़ाई में कूदने का निर्णय लिया और उनके द्वारा बनाई गई आज़ाद हिंद फौज के भय से ही अंग्रेज़ भारत छोड़कर जाने को मजबूर हुए, ऐसा विश्वास किया जाता है। उनके जीवन से हमें कई प्रकार की शिक्षा प्राप्त होती है। वह एक अच्छे देशभक्त थे और उनमें देशभक्ति कूट कूट कर भरी हुई थी। उन्होंने अपने देश के लिए लड़ जाना बेहतर समझा और उन्होंने आजीवन शादी नहीं की। वो कुंवारे ही थे। एक बार जब उनके मित्र ने उनसे पूछा, तुम शादी क्यों नहीं कर लेते? तो उन्होंने जवाब दिया कि कोई मुँह मांगा दहेज दे तो मैं शादी करने को तैयार हूँ। तो बच्चों, सुभाष चंद्र बोस ने ये कहा कि कोई मुँह मांगा दहेज देगा तभी मैं शादी करूँगा। तो फिर मित्र ने पूछा उनसे, तुम्हें दहेज में क्या चाहिए? तो दहेज में उन्होंने क्या मांगा कि देश की आज़ादी मुझे दहेज में चाहिए। तो आज़ादी के ऐसे दीवाने थे सुभाष और उन्होंने अंग्रेज़ों को भी परेशान कर दिया था। इसके बाद बच्चों हमारे शब्दार्थ आते हैं। तो इसके अंदर जो टिक किए गए हैं शब्दार्थ, वो ही आपको करने हैं। सबसे पहला शब्द है आपका जीवन यापन। जीवन यापन होता है, इसका अर्थ होता है जीवन बिताना।
तो जीवन यापन का अर्थ होता है जीवन बिताना। इस, इसके बाद का आपका शब्द है महामारी। महामारी होती है, इसमें महामारी है हैजा आदि रोग। जैसे कि अभी महामारी चल रही है हमारे कोरोना, उसी प्रकार से उस टाइम की महामारी थी हैजा आदि रोग। महामारी होती है जो कि बहुत अधिक संख्या में लोगों को होने लगती है, उसी को महामारी कहा जाता है और इससे लोग अधिक संख्या में मरने लग जाते हैं, इसे ही हम महामारी कहते हैं। इसके बाद है क्रांति। क्रांति का अर्थ होता है बलपूर्वक अन्याय का विरोध करना। तो क्रांति का अर्थ होता है कि बलपूर्वक अन्याय का विरोध करना। तो अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठा, उठाना ही क्रांति का अर्थ होता है। इसके बाद है सहानुभूति। सहानुभूति होती है हमदर्दी। तो किसी के साथ हमदर्दी करना ही सहानुभूति होता है। इसके बाद है कोरी। कोरी का अर्थ होता है खोखली खोखली या दिखावा करना। उसके बाद नेक्स्ट शब्दार्थ है हमारा बेड़ियाँ। बेड़ियाँ का अर्थ होता है पैरों में लोहे की जंजीर। तो बेड़ियाँ का अर्थ है पैरों में लोहे की जंजीर। तो बच्चों, उम्मीद करती हूँ आपको ये अध्याय समझ में आ गया होगा और ये शब्दार्थ भी। जीवन यापन का अर्थ मैंने यहाँ आपको बताया था, जीवन बिताना। उसके बाद महामारी का अर्थ बताया था, हैजा आदि रोग। क्रांति का अर्थ बताया था, बलपूर्वक अन्याय का विरोध करना। तो बलपूर्वक अन्याय का विरोध करना ही क्रांति होता है। और सहानुभूति का अर्थ होता है हमदर्दी। कोरी का अर्थ होता है खोखली या दिखावा करना। सम्मिलित होता है शामिल। और बेड़िया का अर्थ होता है पैरों में लोहे की जंजीर। प्रसिद्ध होता है मशहूर। लाडला होता है प्यारा। सपूत होता है सुपुत्र। लेकिन आपको इसके अंदर जो टिक लगाए गए हैं वो ही शब्दार्थ आपको करने हैं।
तो बच्चों, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अध्याय से हमें नेताजी के बारे में कई जानकारी प्राप्त हुई है। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने जापान के सहयोग से आज़ाद हिंद फौज का गठन किया। 18 अगस्त 1945 को उनकी मृत्यु बताई जाती है कि उनकी मृत्यु 18 अगस्त 1945 को ताइपे तापमान में हुई थी और उन्होंने पहले तो शादी नहीं की, लेकिन बाद में पत्नी एमिली सेंकल से उन्होंने विवाह कर लिया। तो एमिली सेंकल उनकी पत्नी थी, जो कि एक विदेशी महिला थी। सुभाष चंद्र बोस अपने साथ एक राउंड जो घड़ी थी, उसके अलावा अपना चश्मा, पढ़ने वाला चश्मा, सिगरेट केस, सिगरेट लाइटर और गीता जो कि हमारे हिंदुओं की धार्मिक पुस्तक है, वो भी अपने साथ रखते थे। और दूसरे भी जो उपयोगी सामान होते थे, वो भी हमेशा वो अपने साथ लेकर ही चलते थे। तो इस अध्याय से हमें सुभाष चंद्र बोस के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी प्राप्त होती है कि वो किस प्रकार के व्यक्ति थे, उनके व्यक्तित्व के बारे में भी हमें बहुत जानकारी प्राप्त होती है। तो और ऐसा भी कहा जाता है कि उनकी बनाई हुई आज़ाद हिंद फौज के भय से ही अंग्रेज़ भारत छोड़कर जाने को मजबूर हुए, ऐसा निश्चित ही कहा जाता है। तो बच्चों, आज का अध्याय हमारा यहीं समाप्त होता है। Okay, bye student.